डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर, जिन्हें Dr.Babasaheb Anbedkar के नाम से भी जाना जाता है, उनके जन्मदिन 14 अप्रैल को पर्व के रूप में भारत समेत पूरे विश्व में मनाया जाता है। इस दिन को समानता दिवस और ज्ञान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, क्योंकि जीवन भर समानता के लिए संघर्ष करने वाले आम्बेडकर को समानता और ज्ञान के प्रतीक माना जाता है। आम्बेडकर को विश्व भर में उनके मानवाधिकार आंदोलन, संविधान निर्माता और उनकी प्रकांड विद्वता के लिए जाने जाते हैं और यह दिवस उनके प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए मनाया जाता है। आम्बेडकर की पहली जयंती सदाशिव रणपिसे इन्होंने 14 अप्रैल 1928 में पुणे नगर में मनाई थी। रणपिसे आम्बेडकर के अनुयायी थे। उन्होंने आम्बेडकर जयंती की प्रथा शुरू की और भीम जयंती के अवसर पर बाबा साहेब की प्रतिमा हाथी के अंबारी में रखकर रथ से उनके ऊपर कई मिरवणूक निकाली थी। आम्बेडकर के जन्मदिन पर हर साल उनके करोड़ों अनुयायी उनके जन्मस्थल भीम जन्मभूमि डॉक्टर आम्बेडकर नगर, मध्य प्रदेश, बौद्ध धर्म दीक्षा स्थल दीक्षा भूमि nagpur, उनका समाधि स्थल चैत्य भूमि मुंबई जैसे कई स्थानिक जगहों पर उन्हें अभिवादन करने के लिए इकट्ठा होते हैं। सरकारी दफ्तरों और भारत के बौद्ध विहारों में भी आम्बेडकर की जयंती मनाकर उन्हें नमन किया जाता है। आम्बेडकर के योगदान को याद करने के लिए 14 अप्रैल को एक उत्सव से कहीं ज्यादा उत्साह के साथ लोगों के द्वारा आम्बेडकर जयंती को मनाया जाता है। इस दिन उनके स्मरणों को अभिवादन किया जाता है। जयंती के दिन भारत के कई राज्यों में सार्वजनिक अवकाश के रूप में घोषित किया जाता है। नई दिल्ली संसद में उनकी मूर्ति पर हर वर्ष भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, अन्य राजनीतिक पार्टियों के नेताओं तथा आम लोगों द्वारा एक अभिवादन किया गया। आम्बेडकरवादी लोग अपने घरों में उनकी प्रतिमा को अभिवादन करते हैं। सार्वजनिक लगी आम्बेडकर मूर्तियों पर लोग उन्हें पुष्पमाला पहनाकर सम्मान देते हैं। उनकी मूर्ति को सामने रख लोग परेड करते हैं, ढोल बजाकर नृत्य का भी आनंद लेते हैं। पूरे भारत भर में गांव, नगर तथा छोटे बड़े शहरों में जुनून के साथ आम्बेडकर जयंती मनाई जाती है। महाराष्ट्र में आम्बेडकर जयंती बड़े पैमाने पर मनाई जाती है। आम्बेडकर के जन्म दिवस उत्सव के लिए विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, जिसमें चित्रकारी, सामान्य ज्ञान, प्रश्न उत्तर प्रतियोगिता, चर्चा, नृत्य, निबंध लेखन, परिचर्चा, खेल प्रतियोगिता और नाटक, जिसके लिए पास के स्कूलों के विद्यार्थियों सहित कई लोग भाग लेते हैं। इस उत्सव को मनाने के लिए सेमिनार आयोजित किए जाते हैं। आम्बेडकर जयंती संपूर्ण विश्व में मनाई जाती है। अधिकांश रूप से आम्बेडकर जयंती भारत में मनाई जाती है। भारत के हर राज्य में, राज्य के प्रत्येक जनपद में और जनपद के लाखों गांव में मनाई जाती है। भारतीय समाज, लोकतंत्र, राजनीति एवं संस्कृति पर आम्बेडकर का गहरा प्रभाव पड़ा है। 100 से अधिक देशों में हर वर्ष डॉक्टर आम्बेडकर जी की जयंती मनाई जाती है।